नमस्कार, आज की चर्चा होगी अनार के ऊपर, जिसको इंग्लिश में pomegranate भी कहा जाता है। बिल्कुल शुरू से शुरू करेंगे, पहले उसके जनरल इंट्रोडक्शन, फिर बॉटनिकल डिस्क्रिप्शन, फिर nutritional value, climate, propagation, harvesting, crop regulation, disease, insect, ये जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं इन सभी के ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके जनरल इंट्रोडक्शन को लेकर के, जिसमें हम यूजुअली पढ़ते हैं कि इसका बॉटनिकल नेम क्या है, इसकी फैमिली क्या है, क्रोमोसोम नंबर कितने हैं, ओरिजिन इसका क्या है, तो ये सारी चीज़ें हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसके बॉटनिकल नेम की। तो इसका बॉटनिकल नेम है प्यूनिका ग्रेनेटम और इसकी फैमिली भी इसी से मिलती जुलती है, प्यूनिकेसी। कहा जाता है कि भाई ये सबसे छोटी फैमिली है। कई जगह पर आपको इसकी फैमिली लेथायरेसी भी मिल जाएगी, वो भी सही है। हालांकि ये जो प्यूनिकेसी फैमिली है उसी लेथायरेसी की फैमिली के अंतर्गत ही आती है, लेकिन ज़्यादातर जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं वो प्यूनिकेसी से पूछे जाते हैं। वहीं ओरिजिन की अगर हम बात करें तो वो है ईरान। ईरान में इसको नेशनल फ्रूट का दर्जा भी दिया गया है। हम इंडिया की अगर बात करते हैं तो हमारा जो नेशनल फ्रूट है वो मैंगो है, वहीं ईरान का जो नेशनल फ्रूट है वो आपका pomegranate अनार है। यहाँ क्रोमोसोम नंबर की बात की जाए तो आपको बता दें ये एक डिप्लॉयड है और इसके अंदर क्रोमोसोम कभी-कभी 16 भी होते हैं और कुछ स्पीसीज के अंदर 18 भी होते हैं। यह कभी-कभी से मतलब ये नहीं है कि ये क्रोमोसोम बदलते रहते हैं, कभी 16 हो गए कभी 18 हो गए। कभी-कभी से मेरा मतलब है कि कुछ स्पीसीज इसकी ऐसी हैं जिनके अंदर क्रोमोसोम नंबर 16 है और कुछ स्पीसीज इनकी ऐसी हैं जिनमें क्रोमोसोम नंबर 18 है और दोनों ही कल्टीवेटेड हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं इसके बॉटनिकल डिस्क्रिप्शन को लेकर की, जैसे कि इसका फ्रूट टाइप, जो कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं आजकल फ्रूट टाइप से। तो इसका जो फ्रूट टाइप है वो है वेलुस्टा, इंपॉर्टेंट है। इडिबल पार्ट की अगर बात की जाए तो वो जूसी सीड कोट है, जिसको एरिल भी कहा जाता है। अगर आप लोगों ने अनार को कभी खाया हो तो अनार के दाने को आप ध्यान से देखिएगा। मैं यहाँ पर आपको एक फ़ोटो में दिखाता हूँ, ये देखिए इतना बड़ा पहाड़ सा, मैंने खुद इतना <laughs> जूम करके कभी नहीं देखा किसी अनार के दाने को। आप लोग यहाँ देख पा रहे होंगे ये एक अनार का दाना है। तो इस pomegranate के सीड को आप देखिए, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये पूरा एक अनार का दाना जिसको हम लोग खाते हैं। अगर आप ध्यान से, यूजुअली आप लोगों ने इतना ध्यान दिया है कि नहीं दिया मैं नहीं जानता, लेकिन कभी दिया हो तो आप इसको खाने की जगह इसको उंगली से मसल कर देखना। जब आप इसको मसल कर देखोगे तो इसके अंदर से एक वाइटिश कलर का पार्ट निकलेगा, वो है इसका सीड। यानी कि जो सीड है वो इसके अंदर है, बहुत छोटा सा, इतना सा। अगर मैं ये कहूँ कि सीड इतना बड़ा, अगर मैं ये कहूँ कि ये पूरा अनार का दाना है तो इसके अंदर जो सीड होगा वो सिर्फ इतना होगा। तो ये जो सीड है ये यूजुअली आपको वाइट कलर का या फिर हल्का सा येलोइश कलर का मिलेगा, तो येलोइश वाइट कलर का मिलेगा और इसके ऊपर ये पूरी कवरिंग रहती है। तो हमारे खाने वाला पार्ट क्या है, हम सब जानते हैं हमारे खाने वाला पार्ट है ये ऊपर वाला। अब हालांकि सीड भी उसके अंदर है, वो भी इतना सॉफ्ट होता है कि वो भी हम लोग डाइजेस्ट कर जाते हैं, लेकिन एक्चुअल में देखा जाए तो जो खाने वाला पार्ट है वो ये है और सीड के ये जो ऊपर वाला पार्ट है ये क्या है, यही है इसका सीड कोट। बस यहाँ पर ये जो सीड कोट है इसमें जूस भरा हुआ है, इसलिए हमारा एडिबल पार्ट ये हो जाता है। तो ये जूसी सीड कोट हमारा एडिबल पार्ट है और इसको एरल के नाम से भी जाना जाता है, तो इसको याद रखिएगा। इनफ्लोरोसेंस की बात करें तो वह है हाइपेंथोडियम।
नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पर इसके <coughs> कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की, जैसे कि एक सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाने वाला है इसके ऊपर कि भाई जितने भी फ्रूट हैं उन सब में सबसे ज़्यादा ड्रॉट टॉलरेंट फ्रूट कौन सा है, तो वो pomegranate ही है, अनार ही है, जो कि हाईली ड्रॉट टॉलरेंट है among the fruit crop. Next आपके दिमाग में कभी आया होगा कलर के ऊपर कि भाई इसके जो सीड आप देख रहे हो वो रेड कलर के हैं, तो ये रेड कलर के लिए कोई ना कोई पिगमेंट यहाँ पर रेस्पॉन्सिबल होगा। बिल्कुल यहाँ पर पिगमेंट पाया जाता है एंथोसाइनिन। एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट, जहां कहीं पर भी एरिड और सेमी एरिड रीजन पाए जाते हैं, जैसे कि राजस्थान की बात करें, हम लोग हैदराबाद की बात करें, साउथ एरिया की अगर हम बात करें, महाराष्ट्र की अगर हम बात करें, एरिड सेमी एरिड रीजन जितने भी हैं आपके, वहां पर ये मोस्ट इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट क्रॉप बन जाती है। मतलब ऐसी जगह जहां पर खेती करना मुश्किल होता है, जहां पर किसी क्रॉप का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस नहीं है, उससे हमें ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हो रहा है, वहां पर ये काम करती है। तो ये कह सकते हैं कि भाई most economically important fruit crop है एरिड और सब एरिड रीजन में, सॉरी सेमी एरिड रीजन में। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ न्यूट्रिशनल वैल्यू की। आप लोगों ने अनार का जूस तो पिया ही होगा, आपको पता है इसके बेनिफिट क्या है। इसका बहुत इंपॉर्टेंट बेनिफिट है, खास करके उन लोगों को जिनको लेप्रोसी नाम की बीमारी है। लेप्रोसी जिसको हिंदी में कुष्ठ रोग कहा जाता है, सफ़ेद सफ़ेद धब्बे पड़ जाते हैं स्किन पर, एक स्किन डिसीज है। उन लोगों के लिए अनार का जो जूस है वो बहुत ही कारगर है। जिन लोगों को भी ऐसी बीमारी है वो बिल्कुल इसका सेवन कर सकते हैं, इसको पी सकते हैं। एक नॉर्मल जूस की तरह ही है और यूजुअली आपको सेम रेट पर, जैसे मौसम्बी का जूस और बाकी के जूस मिलते हैं, उसी रेट पर आपको मार्केट में मिल जाता है। तो लेप्रोसी वाले पेशेंट के लिए ये बहुत यूजफुल है। इसके अलावा जिसको डायरिया वगैरह है उनके लिए भी ये काफ़ी यूजफुल है। इसमें शुगर कंटेंट की अगर हम बात करें तो 12 से 16% शुगर कंटेंट इनके अंदर पाया जाता है। एसिड की अगर बात की जाए तो सिट्रिक एसिड इसके अंदर मिलता है। यहाँ पर जो ड्राइड सीड होते हैं, अगर इसके सीड को, ये जो आप अंदर की सीड इसके देख रहे हैं, इनको आप सुखा लें विद द पल्प, तो उसको अनारदाना कहा जाता है। कई लोगों ने अनारदाना देखा भी होगा और इसका यूज किया भी होगा। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं क्लाइमेट, सॉरी इसके एरिया और प्रोडक्शन की। देखिए अनार के प्रोडक्शन को लेकर के बात करें, पहले वर्ल्ड लेवल पे बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा इंडिया में सबसे, सॉरी पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन हमारा इंडिया करता है। तो इंडिया जो है वो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है पूरे वर्ल्ड में। और फिर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करता है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र का अभी हाल फिलहाल कोई तोड़ नहीं है, उसके आसपास भी कोई नहीं भटकता। लगभग 70% से ज़्यादा तो एरिया कवर कर लेता है, लगभग 60% ज़्यादा प्रोडक्शन अकेला महाराष्ट्र करता है। तो कोई दूसरा स्टेट ऐसा है ही नहीं जो महाराष्ट्र के आसपास भी भटक रहा हो अनार के प्रोडक्शन और एरिया को लेकर के। तो महाराष्ट्र यहाँ पर लीडिंग स्टेट है इंडिया के अंदर एरिया और प्रोडक्शन दोनों के मामले में। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं क्लाइमेट और सॉइल की। तो देखो ये एक सब ट्रॉपिकल क्रॉप है, इसको याद रखिएगा। और जैसा कि मैंने बताया कि ये एक हाईली ड्रॉट टॉलरेंट क्रॉप है अमंग दी फ्रूट। जितने भी फल हैं उन सभी में सबसे ज़्यादा ड्रॉट टॉलरेंट अगर कोई क्रॉप है तो वो pomegranate है, अनार है। यहाँ पर सबसे अच्छा टेम्परेचर जो माना जाता है इसके फल के डेवलपमेंट के लिए, इसके फ्रूट के डेवलपमेंट के लिए, तो वो 38 डिग्री सेल्सियस है, 38 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर।
और सॉइल की अगर बात करें तो लोमी सॉइल, और कभी-कभी एक तो एलुवियल सॉइल, तो भाई कभी-कभी क्या एलुवियल सॉइल तो ऑलमोस्ट सभी फसलों के लिए, सभी प्रकार की फ्रूट के लिए अच्छी रहती है। पीएच यहाँ पर 7.6 से लेकर के 8.2 तक भी हम ले सकते हैं। <clears throat> नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करें वैरायटीज। वैरायटी ढेर सारी हैं, लेकिन मैंने कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट वैरायटीज यहाँ पर निकाली हुई हैं, जिसमें सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपकी भगवा वैरायटी। भगवा वैरायटी नाम से समझ में आ रहा है भाई, ये फ्रूट भी देख लीजिए एकदम भगवा कलर का, जितना ज़्यादा इसका रेडिश होती है, जितना ज़्यादा शाइन करता है, उतनी ही अच्छी इसकी मार्केट वैल्यू होती है। ये जो भगवा वैरायटी है ना, ये ब्राइट रेड कलर की होती है। महाराष्ट्र के अंदर बहुत पॉपुलर वैरायटी है और हम ये कह सकते हैं कि भाई पूरे इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा ग्रो की जाने वाली अगर कोई वैरायटी है तो वो यही है, भगवा वैरायटी। इसके अलावा महाराष्ट्र के अंदर एक और वैरायटी है गणेश। ये रिवॉल्यूशनाइज्ड वैरायटी है महाराष्ट्र की। एक तरह से ऐसा मान लीजिए <coughs> कि महाराष्ट्र के अंदर, जैसे मैंने बताया ना, सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन, सबसे ज़्यादा एरिया महाराष्ट्र के अंदर अनार ने कवर कर रखा है। तो ये कह सकते हैं कि भाई ये जो वैरायटी है गणेश, क्रांति जो लेकर के आया ना महाराष्ट्र के अंदर, कि महाराष्ट्र के अंदर इतना ज़्यादा उत्पादन, सबसे ज़्यादा एरिया, सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन जो अनार का महाराष्ट्र के अंदर हो रहा है, उसमें एक सबसे बड़ी हिस्सेदारी है इस गणेश की। एक रिवॉल्यूशनाइज, एक क्रांतिकारी, इसने कह सकते हैं कि भाई, कहते हैं ना कि भाई ग्रीन रिवॉल्यूशन में फलानी वैरायटी थी, उसने बहुत बड़ा योगदान दिया। वैसे ही हम कह सकते हैं कि महाराष्ट्र के अंदर ये जो गणेश वैरायटी है, इसने pomegranate के रिवॉल्यूशन में बहुत बड़ा योगदान दिया। एक एक रिवॉल्यूशनाइज्ड वैरायटी है महाराष्ट्र की। इसके अलावा एक वैरायटी है रूबी, ये थ्री वे क्रॉस है। थ्री वे क्रॉस से मतलब होता है कि इसमें तीन पेरेंट इन्वॉल्व है, इंपॉर्टेंट है। पहला है गणेश, दूसरा है काबुल और तीसरा है यारकॉट। ये तीन पेरेंट है, इन तीनों का क्रॉस आपस में कराया है और यहाँ पर वैरायटी बनाई है रूबी। एक वैरायटी है अरक्ता। अरक्ता एक एक्सपोर्ट वैरायटी है, काफी अच्छी वैरायटी मानी जाती है। एक है मस्केट। मस्केट सबसे ज्यादा कल्टीवेट की जाती है महाराष्ट्र के अंदर। <coughs> और एक ये वैरायटी काफी इंपॉर्टेंट है, वंडरफुल वैरायटी। वंडरफुल यूएसए की वैरायटी है, इसका जो साइज है वो काफी ज्यादा बड़ा रहता है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करें प्रोपागेशन की, तो प्रोपागेशन जैसा कि मैंने बताया भाई सीड इसके मैंने आपको बताए थे वो कैसे होंगे, क्या उससे कल्टीवेशन होगा। तो आप सभी जानते हैं भाई प्रोपागेशन में सीड से कल्टीवेशन नहीं होता, मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से यहाँ पर हम यूज नहीं करते। यहाँ पर यूज किया जाता है वेजिटेटिव प्रोपागेशन, मतलब ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। और वेजिटेटिव प्रोपागेशन में सबसे ज्यादा कॉमन होता है एयर लेयरिंग। एयर लेयरिंग को आप सभी जानते हैं, इसे हम गूटी के नाम से भी जानते हैं। तो गूटी और एयर लेयरिंग ये मोस्ट कॉमन मेथड है। इसके अलावा इसमें हम हार्डवुड कटिंग और ग्राफ्टिंग मेथड से भी प्रोपागेशन कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम इसके स्पेसिंग की बात करें तो 6 मीटर इंटू 6 मीटर, कई जगह पर 5 मीटर इंटू 5 मीटर भी दी गई है, दोनों ही सही मानी जाती है, लेकिन मोस्ट ऑफ द बुक में आपको 6 मीटर इंटू 6 मीटर मिल जाएगी। यहाँ पर प्लांटिंग टाइम की अगर हम बात करें तो वो जुलाई और अगस्त है। कुछ जगह पर इसका जो प्लांटिंग टाइम है वो आपका फेब्रवरी भी दिया गया है, तो फेब्रवरी भी सही है। कहा जाता है कि भाई ये जो जुलाई और अगस्त का है ये ट्रॉपिकल क्लाइमेट के लिए है, जितनी भी ट्रॉपिकल क्लाइमेट है वहाँ पर सबसे बेस्ट टाइम जुलाई अगस्त माना जाता है और नॉर्मल जो आपका सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट है उसमें फरवरी माना जाता है। तो आप जुलाई अगस्त को याद रखिएगा। <coughs> अब आते हैं भाई इसका सबसे इंपॉर्टेंट, ये है क्रॉप रेगुलेशन, बहार सिस्टम। कहा था ना भाई, बहारो फूल बरसाओ मेरा अनार आया है। <laughs> तो बहारो फूल बरसाओ, ये बहार जो है ना वो फूलों से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर बहार सिस्टम मतलब यहाँ पर साल में तीन बार फूल आते हैं। अनार के जो पौधे हैं उसमें साल में तीन बार फूल आते हैं, इसका मतलब तीन बार ही उसमें फल आएंगे। तो हमें कौन से फूल लेने चाहिए, मतलब कौन से सीजन के फल लेने चाहिए जिसमें अच्छी क्वालिटी के फल मिले, यहाँ पर चर्चा करेंगे। यहाँ पर भी तीन है, एक है अम्बे बहार, दूसरा है मृग बहार और तीसरा है हस्त बहार। अम्बे बहार जो है उसमें फ्लावरिंग जनवरी से फरवरी के बीच में आती है। हार्वेस्टिंग जनवरी से सॉरी हार्वेस्टिंग इसकी जो है वो जून से लेकर के अगस्त के टाइम पर रहती है, कोई ज़्यादा प्रॉफिटेबल नहीं है। उसके बाद है मृग बहार। मृग बहार में जुलाई सॉरी जून से लेकर के जुलाई के बीच में यहाँ पर फ्लावरिंग रहती है, फूल आते हैं और नवंबर से जनवरी में अपनी हार्वेस्टिंग कर लेते हैं। ये बेसिकली जो एरिड रीजन है जैसे कि राजस्थान वगैरह हो गया, वहाँ पर तो ये सीजन काफ़ी बढ़िया माना जाता है। अब तीसरा है यहाँ पर हस्त बहार। हस्त बहार में जो फूल आते हैं ना वो सितंबर अक्टूबर में आते हैं और हार्वेस्टिंग का टाइम हो जाता है फरवरी से लेकर अप्रैल। ये सबसे बेस्ट माना जाता है। कहा जाता है कि भाई लार्ज नंबर में फ्लावरिंग, यानी कि सबसे ज़्यादा फ्लावरिंग जो है वो इसी सितंबर से अक्टूबर में आती है, मतलब हस्त बहार में आती है। यानी कि जो हस्त बहार है उसमें हाईएस्ट फ्लावरिंग होती है और बेस्ट क्वालिटी के फ्रूट हमको मिलते हैं। यानी कि अनार की फसल अगर आपको लेनी है तो फरवरी अप्रैल, यानी कि हस्त बहार वाली हमको लेनी चाहिए। ये क्रॉप रेगुलेशन की बातें होगी। उसके बाद बात करें इसकी हार्वेस्टिंग की। देखिए यहाँ पर जो फल है इसका वो फ्रूट सेट के बाद लगभग 120 से 130 दिन के अंदर तैयार हो जाता है हार्वेस्टिंग के लिए। इसके अलावा एक और अच्छा तरीका बताएं इसका कि जो मैच्योर फ्रूट्स होते हैं ना, उनको एक मैच्योर फ्रूट आप कभी मार्केट में जाइएगा, उठाइएगा और उसको ऐसे बजा करके देखिएगा, उसमें से मेटेलिक साउंड आएगा। तो अगर मेटेलिक साउंड उसमें से आ रहा है मतलब कि वो पक चुका है, वो मैच्योर हो चुका है। यील्ड की अगर हम बात करें 10 से 15 टन पर हेक्टेयर, ये वेरी करती रहती है वैरायटी टू वैरायटी, तो इससे डाटा पर कभी ध्यान नहीं देना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पर ग्रेडिंग, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अनार जो होते हैं आपके pomegranate कभी भी यूनिफॉर्म साइज के नहीं होते, कभी बहुत ज़्यादा बड़े, कभी बहुत ज़्यादा छोटे। इवन एक प्लांट की अगर हम बात करें, एक ट्री की बात करें तो उसमें भी कभी यूनिफॉर्म टाइप के या यूनिफॉर्म साइज के, एक ही साइज के अनार कभी नहीं मिलेंगे, अलग अलग साइज के। इसलिए ग्रेडिंग करना, ग्रेडिंग बहुत ज़रूरी है, इससे मार्केट वैल्यू जो है आपके फ्रूट की बढ़ जाती है। तो यहाँ पर डोमेस्टिक पर्पस, अगर मैं इंडिया की ही बात करूँ तो उसमें डोमेस्टिक पर्पस पे चार ग्रेडिंग की है और ये ग्रेडिंग जो है वो वेट के बेसिस पर की है, वजन के बेसिस पर की है। तो वो ग्रेडिंग कौन कौन सी है? A grade, B grade, C grade और डी ग्रेड। ए ग्रेड वाले जो फल होते हैं ना उनका वजन 400 ग्राम से ज़्यादा होता है, ये सबसे अच्छी क्वालिटी के, एक्सपोर्ट क्वालिटी के माने जाते हैं।
बी ग्रेड वाले जो फल होते हैं उनका वजन 300 से 400 ग्राम के बीच में होता है। सी ग्रेड वाले जो फल होते हैं उनका वजन 200 से 300 ग्राम के बीच में होता है और डी ग्रेड वाले जो फल होते हैं उनका वजन 200 ग्राम से कम होता है। तो ये चार ग्रेड है हमारे डोमेस्टिक पर्पस के लिए। ना अब बात करते हैं यहाँ पर डिसीज की। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट डिसीज है इसकी और वो है बैक्टीरियल ब्लाइट। अब देखिए तो मोनास एक्सोनोपोडिस, इस बात को आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पर इसकी, याद रखो भाई इंसेक्ट में मोस्ट डेंजरस, सबसे ज़्यादा अगर समस्या अनार में अगर है तो वो यही है, जिसको हम अनार बटरफ्लाई कहते हैं। और इसके साइंटिफिक नेम पर कई बार क्वेश्चन आ चुका है। साइंटिफिक नेम क्या है इसका? विराचोला आइसोक्रेटस। इस तरह से आपने फल देखे होंगे और उनमें ऐसे छेद हो जाते हैं, इस तरह से होल क्रिएट कर देते हैं, ठीक है। इसको फ्रूट बोरर के नाम से भी जाना जाता है। बचाव इनका क्या है? कवर कर दीजिए इनको बटर पेपर से। आपने कई बार देखा होगा अनार के बगीचों वगैरह में जो फल होते हैं उनके ऊपर बटर पेपर लगा देते हैं, बटर पेपर से उनको कवर कर देते हैं। वो इन्हीं बटरफ्लाई तितलियां होती हैं, इनसे बचने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है फ्रूट क्रैकिंग। ये फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, बोरोन की डेफिशिएंसी और पानी की कमी, पानी में इन द सेंस मॉइस्चर की कमी, तो बोरोन की कमी हो जाए और मॉइस्चर की कमी हो जाए तो यहाँ पर फ्रूट क्रैकिंग, फल जो है वो अपने आप ही फटने लगते हैं, जिससे क्वालिटी इनकी खराब हो जाती है, मार्केटिंग वैल्यू डाउन हो जाती है। काम क्या करना भी, बोरेक्स का स्प्रे करो और प्रॉपर मॉइस्चर रखो। इस तरह की जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है वो आपको एरिड रीजन में, जैसे राजस्थान वगैरह में बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। तो ये जितने भी पॉइंट्स हमने बात की है, चर्चा की है, ये सबकी सब मोस्ट इंपॉर्टेंट है और सभी से क्वेश्चंस आते रहे हैं और भविष्य में आ सकते हैं। तो इन सभी पॉइंट्स को आप अच्छे से याद रखिएगा। धन्यवाद।